हेलो एवरीवन, आज इस लेक्चर में हम करेंगे preamble ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे preamble के बारे में, कंसेप्ट के बारे में और important questions के बारे में। सबसे पहले ये है ओरिजिनल preamble जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया में लिखा हुआ है, ठीक है। This is the preamble, ठीक है जी। तो ये सारी, अब preamble होता क्या है, देखो कहते हैं किसी संविधान के बारे में जानना चाहते हो, ठीक है, क्यों ज़रूरत है preamble को बनाने की? किसी के देश के बारे में, किसी देश के बारे में जानना चाहते हो तो उसके संविधान के बारे में पढ़ो, ठीक है। उस देश का संविधान कैसा है, उसकी सोच कैसी है, ठीक है ना। कहाँ से पता लगेगा? कॉन्स्टिट्यूशन से, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन से ही तो सारे रूल्स एंड रेगुलेशन बन रहे हैं। बेसिक लॉ लॉ कौन सा है आपके देश में? Constitution of India. Constitution जो टर्म्स एंड रेगुलेशंस प्रोविजंस देता है उसके अकॉर्डिंगली आगे और लॉज बनते हैं, ठीक है। जो चीज़ संविधान अलाउ नहीं करता वो आपके देश में नहीं हो सकता, ठीक है। तो इन शॉर्ट कहते हैं किसी देश के बारे में जानना चाहते हो कि वो देश कैसा है, कैसी सोच रखता है, कैसे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, तो उसके संविधान के बारे में पढ़ो। अब पूरा संविधान कौन पढ़ेगा? क्वेश्चन, ठीक है। तो कैसे जाने, इतनी मोटी बुक होती है, तो कहते हैं उसके preamble को पढ़ो, ठीक है। preamble को हम क्या कह देते हैं? इंडेक्स का मतलब क्या होता है? इंडेक्स या कह लो समरी। पूरा संविधान तो पढ़ नहीं सकते, preamble को पढ़ लो, ठीक है। जैसे कि उसने बोला है, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a, हम अपने देश को कैसा बनाएंगे? Sovereign, socialist, secular, democratic and republic, ठीक है। And to secure to all its citizens justice. कैसा जस्टिस होगा हमारे देश में? Social, economic and political justice, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity, and to promote among them all. Equality सब में प्रमोट करी जाएगी, fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and the integrity of the nation, ठीक है जी। तो ये सारे वर्ड्स जो यहाँ पे दिए हैं इनके मतलब अभी हम समझेंगे पूरी वीडियो में, ठीक है। मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ कि आपका preamble यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ पे फिनिश होगा। In our constituent assembly this 26 November of 1949 do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. अब देखो इस, इस पूरे preamble को आप समझोगे तो इसके क्वेश्चन भी याद रहेंगे। जब भी कोई चीज़ को पढ़ते हो रट्टे मत मारो, उस चीज़ को समझो, ठीक है। जिस चीज़ का कंसेप्ट आपको समझ आता है ना, उसका क्वेश्चन ऑटोमेटिकली आपको इजीली आप अटेम्प्ट कर जाते हो, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है जो मैंने लाइन लिखी है यहाँ पे क्वेश्चन एज it is होएगा, वो लाइन ही तो चेंज करेगा पर मतलब तो वही होएगा ना, मतलब समझ आना चाहिए, ठीक है। तो ये preamble को हम अब फर्दर अपनी स्लाइड्स में डिस्कस करते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं कि preamble क्या है। Preamble is an introductory statement in a document that explains the documents. कहता preamble एक इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है किसी डॉक्यूमेंट की, मतलब preamble क्या है, constitutionofindia की एक इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है जो स्टार्टिंग में है, जो क्या है, constitutionofindia की फिलॉसफी और उसके ऑब्जेक्टिव को दर्शाता है। समझ लगी? यही बोला था मैंने, किसी संविधान के बारे में पढ़-, पढ़ना है तो उसका preamble पढ़ लो, ठीक है। तो ideals behind the preamble to India, India's constitution were laid down by Jawaharlal Nehru, ठीक है। Nehru's objectives resolution adopted by Constituent Assembly on 22 जनवरी 1947, ठीक है। तो कहता ये preamble का जो आइडियल है, ठीक है, ये preamble कहाँ से बनाया गया है? ये preamble ऑब्जेक्टिव ऑफ रेजोल्यूशन जो जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था, ठीक है, वहां से बनाया गया है, ठीक है। जिसको मतलब आपके preamble को कब अडॉप्ट किया गया है, ठीक है, preamble को कौन सी डेट को अडॉप्ट किया गया है, 22 जनवरी 1947 को, ठीक है। द तो American constitution was the first to begin with the preamble. American constitution पहला कॉन्स्टिट्यूशन था जो preamble से स्टार्ट किया गया, ठीक है जी। नेक्स्ट है preamble ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। अब हम इसको पढ़ेंगे। सबसे पहले कहता है we the people of India. We का यहाँ पे मतलब क्या है, पीपल ऑफ इंडिया, मतलब हम इस देश के लोग। Having solemnly resolved to constitute India into a, इस देश को कैसा बनाएंगे, sovereign, socialist, secular, democratic and republic, ठीक है। तो सोमली रिजॉल्व का मतलब होता है कि गंभीरता से किसी चीज़ का हल किया है कि इसको कैसा बनाया जाएगा, sovereign, socialist, secular, democratic and republic, ठीक है। अब देखो इन वर्ड्स के मीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो सॉवरेन का मतलब होता है इंडिपेंडेंट। आज से हम क्या हैं, एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, हम किसी के अंडर नहीं आते, तो हम अपने देश के इंटरनल और एक्सटर्नल मैटर्स को खुद देखेंगे, ठीक है, हम किसी के दबाव में नहीं आएंगे, ठीक है। जैसे कि जब न्यूक्लियर टेस्ट करने थे, न्यूक्लियर टेस्ट करने थे तो अमेरिका ने इंडिया पे नज़रें रखी थी कि न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करने, बंदिशें, है ना, याद है वो जॉन इब्राहिम वाली पोखरन देखी है ना, उसको देखो, ठीक है, that is a true story, ठीक है जी। तो तब फिर भी हमने टेस्ट किया था। तो अब यहाँ से आपका एक होमवर्क स्टार्ट हो गया कि पहले तो आप ये देखिए कि इंडिया ने कितनी बार न्यूक्लियर टेस्ट किया है, ठीक है। सेकंड, कौन कौन से साल में किया है। थर्ड, तब प्रधानमंत्री कौन थे। फोर्थ, उनके कोड क्या थे। जब भी न्यूक्लियर टेस्ट हुआ है तो ऑपरेशन का कोई कोड होता है, ठीक है, जैसे कोई स्माइलिंग बुद्धा या ऑपरेशन शक्ति, ये कोड हैं। ये कोड्स चेक कीजिए कौन से साल का कौन सा कोड था, इन पे क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट कहता है सोशलिस्ट। सोशलिस्ट मतलब होता है वेलफेयर ऑफ पीपल, लोगों की भलाई के बारे में सोचना। सेकुलर, सेकुलर का क्या मतलब है? हमारे देश में जितने भी धर्म हैं उनकी एक समान क्या होगी, रिस्पेक्ट होगी, ठीक है जी। डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक का मतलब है यहाँ पे जो सरकार बनेगी, जो शासन होगा वो लोगों का शासन होगा, लोकतंत्र होगा, ठीक है जी, लोगों का शासन होगा, लोगों का रूल चलेगा, क्योंकि सरकार कौन चुनेगा, लोग चुनेंगे। आप ही चुनते हो ना एमपी और एमएलए को, लोग चुनेंगे सरकार को, और यही सरकार चलाते हैं स्टेट्स में, ठीक है। और ये कौन सरकार चलाते हैं, सेंटर की। तो ये इनको किसने चुना है, इलेक्टेड बाय पीपल, मतलब ये सरकार किसकी है, लोगों की। लोगों ने इनको चुना है, लोगों ने कुछ समझदार लोगों को वोट डाल के चुना है। आप समझदार हो और आपने आगे और समझदार लोगों को वोट डाल के चुना है कि ये अच्छी पॉलिसी बनाएंगे, क्योंकि सब तो पार्लियामेंट में हम जाके बैठ नहीं सकते, तो एक एक बंदा अपना आपने चुन के भेजा है कि ये समझदार इंसान है, ये हमारे लिए कुछ अच्छी पॉलिसी बनाएगा, ठीक है जी। तो किसका राज चल रहा है, लोगों का राज चल रहा है, ठीक है जी। नेक्स्ट है रिपब्लिक। रिपब्लिक का मतलब होता है यहाँ पे कौन होगा, हेड ऑफ स्टेट होगा। किसके द्वारा चुना हुआ, लोगों द्वारा, इलेक्टेड बाय पीपल, ठीक है, लोगों द्वारा चुना हुआ। कोई राजा नहीं होगा, कोई रानी नहीं होगी, क्या होगा, रिपब्लिक होगा एक, ठीक है। And to secure to all its citizens. Next देखो, we the people of India indicates the ultimate sovereignty of the people of India, ठीक है। मतलब हम बना रहे हैं ना देश को ऐसा, तो हम हमारी ही तो हमारा ही तो रूल चल रहा है, मतलब लोगों का चल रहा है, लोगों का देश है, ठीक है। इन चीज़ों को याद रखना, ये क्वेश्चंस में आती हैं, ऐसे ही पूछ लेगा the ultimate sovereignty of the people of India, we the people of India का मतलब क्या है, ultimate sovereignty of people of India, तो यही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अभी मैंने आपको समझाया, अपने नोट्स में लिखने के लिए आप लिख सकते हैं। सॉवरेन क्या मतलब है, India is no more dependent upon any outside authority, हम अब किसी भी बाहरी अथॉरिटी के अधीन नहीं आते, ठीक है, हम किसी के किसी पे अब डिपेंडेंट नहीं है, हम फुली इंडिपेंडेंट हैं। India has its own independent authority and it and it is not a dominion of any other external power. हम किसी के अंडर नहीं आते, हमारी अब, अब, अब हमारा अपना देश है और हम क्या है, एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी हैं, ठीक है। हम अपने इंटरनल एंड एक्सटर्नल अफेयर्स खुद हैंडल करेंगे, किसी से पूछ के नहीं, ठीक है। तो जब सोवियत और ठीक है यूएसए की लड़ाई हुई है, ठीक है, मतलब इनमें आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे, ठीक है, एक दूसरे से बात नहीं करते थे, ठीक है, या कह लीजिए एक अलग अलग संगठन बना दिए, ठीक है, सोवियत ने अलग बना दिया, इसने अलग बना दिया, यूएसए का नेटो, ठीक है। तो इंडिया ने अडॉप्ट किया नाम, ना ही इंडिया ने इसके संघ को इन, इन सोवियत का मेंबर बना, ना ही यूएस का मेंबर बना, इंडिया ने शुरू किया नाम, नॉन अलाइंड मूवमेंट, ठीक है। हम किसी के साथ अलाइन नहीं बनेंगे, किसी के साथ भी, नॉन अलाइंड मूवमेंट, ठीक है जी, हम किसी के साथ नहीं आएंगे, हम एक मिडिल पाथ, शांति का पाथ फॉलो करेंगे, ठीक है। Socialist, socialist means some form of ownership of the means of production and distributed by the states. मतलब एक तरह से क्या है, कुछ चीज़ों, कुछ चीज़ें सरकार द्वारा प्रोवाइड करी जाएंगी, ठीक है, जैसे कि वेलफेयर ऑफ स्टेट की बात कर रहे हैं, ठीक है, वेलफेयर ऑफ पीपल, सॉरी। अब एलपीजी पे आपको क्या मिलती है, सब्सिडी। अगर प्राइवेट हाथ में चली जाएगी तो सब्सिडी कहाँ से आएगी, है ना। तो इसीलिए क्या सरकार आपको क्या देती है, आपके खाते में सब्सिडी, ठीक है। या फिर आप DP, PDS, public distribution system, depot खुले हुए हैं, सस्ता अनाज मिलता है, सरकार सब्सिडाइज्ड अनाज दे रही है आपको, एक रुपये दो रुपये किलो आटा दे रही है, ये सोशलिस्ट पार्ट है, ठीक है जी। नेक्स्ट है secular. Secular means, secular means no religion, no religion is recognised as the religion of the state. देश का कोई धर्म नहीं है, मतलब हम कोई हिंदू स्टेट या मुस्लिम स्टेट या इस्लामिक स्टेट ऑफ पाकिस्तान की तरह तो नहीं लिखते ना। हम क्या हैं, हम इंडिया हैं, हम भारत हैं, we are Republic of India. क्या है, रिपब्लिक ऑफ इंडिया। कई कंट्रीज अपने आप को कैसे लिखते हैं, वी आर इस्लामिक स्टेट, हम तो नहीं कुछ लिखते, हम क्या लिखते हैं, रिपब्लिक ऑफ स्टेट। देश का कोई धर्म नहीं है, it treats all religions equally, ये होता है सेकुलर। नेक्स्ट है democratic indicates the constitution has established a form of government which gets authority from the will of the people expressed in the election. यही समझाया, डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेसी क्या मतलब होता है, to the people, by the people, for the people. मतलब ये देश किसका है, लोगों का है, किसके लिए है, लोगों के लिए, किसके द्वारा चलाया जाएगा, लोगों द्वारा चलाया जाएगा। इसीलिए जो गवर्नमेंट इस्टेब्लिश होगी इस देश में, किसकी विल से, लोगों की मर्जी से। लोग अपनी मर्जी कैसे बताएंगे, इलेक्शन के थ्रू बताएंगे। तो किसके पास है अथॉरिटी सरकार बनाने की, लोगों के पास है, ठीक है। The government are elected by the people. सरकार किसके द्वारा चुनी जाएगी, लोगों द्वारा, लोकतंत्र है।
उसी तरह justice, liberty, equality and fraternity are the essential features of democracy. Democracy लोकतंत्र में क्या है? जस्टिस होना चाहिए, लिबर्टी होनी चाहिए, फ्रीडम होती है पूरा ही, जैसे पूरी आज़ादी है जी आपको, लिबर्टी होती है फ्रीडम विद सम लिमिट्स, ठीक है। इक्वालिटी, एक समानता होनी चाहिए, फ्रेटर्निटी भाईचारा होना चाहिए, ये सब किसके फीचर्स हैं? डेमोक्रेसी के। नेक्स्ट है रिपब्लिक। रिपब्लिक का मतलब क्या है? यहाँ पे क्या होगा? हेड ऑफ स्टेट होएगा, जो कि किसके द्वारा चुना जाएगा? लोगों द्वारा। इसीलिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या है हमारा? Head of state. अब आप बोलोगे कि प्रेसिडेंट तो हमने कभी चुना नहीं है ना। प्रेसिडेंट आप नहीं चुनते, आप एमपी और एमएलए को चुनते हो। ये आपके चुने हुए एमपी और एमएलए किसको चुनते हैं? प्रेसिडेंट को। तो इनडायरेक्टली प्रेसिडेंट किसके द्वारा चुना जाता है? इनडायरेक्टली प्रेसिडेंट किसके द्वारा चुना जाता है? आपके द्वारा चुना जाता है, ठीक है जी। नेक्स्ट, जस्टिस होना चाहिए, यही preamble में लिखा है। जस्टिस किस तरह का? Social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and opportunity and to promote among them all, fraternity, assuring the dignity of individual and the unity and integrity of the nation. अब इसे पढ़, सोशल जस्टिस, सबसे पहले एक टर्म आती है सोशल जस्टिस। सोशल जस्टिस का क्या मतलब है? कि समाज में एक समानता होनी चाहिए, समाज में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, धर्म के नाम के पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो, रेस के नाम पे, गोरे काले के नाम पे, कास्ट के नाम पे, सेक्स, लड़के लड़की के नाम पे, या बर्थ प्लेस कि ये वहाँ पैदा हुआ इस नाम पे, कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, एक समानता होनी चाहिए, उनको जस्टिस मिलना चाहिए। इकोनॉमिक जस्टिस का मतलब होता है अमीर गरीब के नाम पे, ठीक है, मतलब जो भी आपके देश में कानून बनेगा वो सबके लिए एक समान होना चाहिए। चोरी मैं करूं चाहे कोई अमीर आदमी करे, सजा एक समान होनी चाहिए। पॉलिटिकल जस्टिस, ठीक है, वोट डालने का अधिकार हर एक को होना चाहिए, चाहे लड़का है लड़की है, पढ़ा लिखा है नहीं पढ़ा लिखा, ठीक है, फिजिकली डिसेबल है, हर एक को क्या है, वोट डालने का अधिकार हो। लिबर्टी ऑफ थॉट एक्सप्रेशन, मतलब आपको सोचने का पूरा अधिकार है। अगर आपको कोई चीज़ पसंद नहीं आती तो आप कह सकते हो कि ये चीज़ हमें नहीं पसंद आती, ठीक है, तो आपको अपने विचार देने का और उनको एक्सप्रेस करने का पूरा अधिकार है। बिलीफ, फेथ एंड वर्शिप, किसी धर्म को मानने में, उसमें फेथ रखने में या उसकी वर्शिप करने में आपको पूरा अधिकार है। इक्वालिटी ऑफ स्टेटस, ठीक है, सबको एक समान, मतलब सरकारी दफ्तर में जाओगे, ठीक है, सबको एक समान चीजें मिलेंगी, ऐसा नहीं सिर्फ सीनियर सिटीजन की लाइन या लेडीज की लाइन अलग होती है, अदरवाइज सबको एक समानता होनी चाहिए। इक्वालिटी ऑफ स्टेटस, सरकारी सरकारी नौकरियों में सबको एक समान अपॉर्चुनिटी मिलती है, ठीक है ना। And to promote among them all, और ये सब हमने किसमें प्रमोट, सब में प्रमोट करना है। फ्रेटर्निटी मतलब होता है ब्रदरहुड, ब्रदरहुड का मतलब है भाईचारा, भाईचारा होना चाहिए, ठीक है। भाईचारा क्यों? Assuring the dignity of the individual. अगर आप में भाईचारा होगा तभी तो इकट्ठे रहोगे, एक दूसरे का, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करोगे, एक दूसरे का सम्मान करोगे, ठीक है। और वो बहुत ज़रूरी है। अगर आप में भाईचारा होगा तभी इकट्ठे रह पाओगे, तभी आप देश की unity and integrity of the nation को बरकरार रखोगे, देश की एकता और अखंडता को बरकरार रखोगे, ठीक है। नेक्स्ट है justice is necessary to maintain order in society that is promised through various provisions of fundamental rights, directive principles provided by the constitution of India, ठीक है। तो जस्टिस मेंटेन करना सोसाइटी में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो आपने इतनी सारी प्रोविजंस प्रॉमिस करी हैं फंडामेंटल राइट और डीपीएसपीज में, तभी आप दे पाओगे, ठीक है जी। नेक्स्ट है, कहता है in our constituent assembly this twenty sixth day of November. अब देखो यहाँ पे आप, यहाँ पे आवर का मतलब क्या है? आवर का मतलब है पीपल ऑफ इंडिया। तो ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली किसकी है? पीपल ऑफ इंडिया की। ये भी क्वेश्चन आता है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली किसकी है? पीपल ऑफ इंडिया की है। This twenty six November of 1949 do hereby, 26 नवंबर 1949 को संविधान बनके क्या हो गया था? कंप्लीट हो गया था। याद रखना, क्वेश्चन आता है कि संविधान बनके किस तारीख को कंप्लीट हुआ है, तो 26 नवंबर 1949 को। इसको आप क्या मनाते हो? कॉन्स्टिट्यूशन लॉ डे सेलिब्रेट करते हो, ठीक है जी, याद रखना है, ठीक है। इस दिन को संविधान को, इस संविधान को hereby adopt, enact and give to our self this constitution. Our self again यहाँ पे कौन आ गया? आवर सेल्फ कौन है? पीपल ऑफ इंडिया। कहते ये जो संविधान है हम अपने अपने ऊपर लागू करते हैं, हम अपने आप को देते हैं और ये हमारे ऊपर लागू होगा, ठीक है। इनएक्ट, अब देखो संविधान बनके किस दिन तैयार हो गया? 26 नवंबर 1949 को। तो 26 जनवरी 1950 इस दिन को ये किसकी क्या हुई थी? कमेंसमेंट। लागू किस दिन हुआ है? 26 जनवरी को।
देखो संविधान बन के तैयार हुआ है 26 नवंबर 1949 को, मतलब कंप्लीट हो गया, और 26 जनवरी 1950 को ये लागू हुआ। इसकी कमेंसमेंट कब हुई है? तो अब ये सोचो कि इतना टाइम ये किसकी वेट कर रहा था? दो महीने अगर बन के तैयार हो गया था तो लागू कर देते, है ना। पर याद करो पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज को क्या डिक्लेयर किया था कि हम अपना पहला इंडिपेंडेंस डे कब मनाएंगे? 26 जनवरी 1930 को मनाएंगे। अब गोरे हमें आज़ादी दे रहे थे 15 अगस्त को, उसको ये तो नहीं कह सकते थे रुको 26 जनवरी। तो 26 जनवरी को याद रखने के लिए हमने इस दिन अपना संविधान लागू किया था और इसी दिन हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? अपना गणतंत्र दिवस, मतलब रिपब्लिक डे। अगर क्वेश्चन ये आता है कि संविधान बनके कब कंप्लीट हुआ है, 26 नवंबर को, आंसर ये होगा 26 नवंबर 1949। कमेंसमेंट पूछता है या केम इनटू फोर्स पूछता है तो आंसर क्या होगा? 26 जनवरी 1950। ठीक है, और, और देखो इन एक्ट अगर पूछता है संविधान इनएक्ट कब हुआ है, नवंबर 26 नवंबर 1949। अगर पूछता है इनफोर्स कब हुआ है, इन्फोर्समेंट कब हुई है, 26 जनवरी 1950। वाई? इनएक्ट का मतलब क्या होता है? इनएक्ट का मतलब होता है किसी चीज को, मतलब कोई चीज तैयार हो चुकी है, मतलब साइन हो गए हैं, डॉक्यूमेंट पे साइन हो गए हैं, now it is a law. Inactive का मतलब होता है now it is a law, it is ready to applied. ठीक है, ये, ये अब लॉ बन चुका है। इन्फोर्समेंट का मतलब हो गया है, होता है कि इस तरीके से ये लागू होगा, इस तरीके से ये क्या होगा, लागू होगा। ठीक है, समझ लगी? इन्फोर्समेंट का मतलब होता है कि इस तरीके से ये स्टार्ट हो रहा है, लागू हो रहा है, बन के तैयार होना, इनेक्टमेंट, इस तरीके को साइन हो गया जी लॉ, अब 26 नवंबर से ये एक कानून है, ठीक है, पर लागू कब से होना है? इन्फोर्स, केम इनटू इन्फोर्स या came into in fact effect, came into force या केम इनटू इफेक्ट कह लो, वो आएगा 26 जनवरी 1950। ठीक है, याद रखना है। इसीलिए देखो 26 नवंबर को हम अब क्या मनाते हैं, अपना कॉन्स्टिट्यूशन लॉ डे, याद रखना। ठीक है जी, कॉन्स्टिट्यूशन लॉ डे। ठीक है, तो ये संविधान किसको दिया गया है? People of India, our self, हमारे पे लागू होता है। ठीक है, अब देखो कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कॉन्स्टिट्यूशन में पूछे जाते हैं। इसकी सिमेट्री सबसे पहले तो याद रखना S S D R, ठीक है, कई बार तो क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व हो जाएगा, पर कई बार इस एस एस में आप फंस जाओगे, फिर क्या करोगे, पीछे से स्टार्ट हो जाओ, रिपब्लिक सबसे एंड में, देन डेमोक्रेटिक। अब देखो S S S O O E, O पहले आता है डिक्शनरी में क्या ई आता है, ई आता है, तो इट इज़ थ्री। वी पहले आता है या सी आता है, सी आता है, ठीक है। तो बन गई सिमेट्री, बेशक मैंने बैक साइड से स्टार्ट किया है। One two three four and five. तो ऐसे अगर क्वेश्चन फंसता है या आप अटक रहे हो उस क्वेश्चन में तो ऐसे ठीक कर सकते हैं, याद रखना इस चीज़ को। नेक्स्ट देखो और चीज़ इसमें क्या पढ़नी, और क्वेश्चन देखो, सोश-, सोशलिस्ट एंड सेकुलर वर्ड ओरिजिनली संविधान में नहीं था, मतलब 26 जनवरी 1950 को संविधान में नहीं, preamble में जब संविधान लागू हुआ, preamble भी साथ में ही था, तब ये दो वर्ड्स नहीं होते थे। ये भी क्वेश्चन पूछेगा, बताओ ओरिजिनली संविधान में कौन से दो वर्ड नहीं होते थे, ये नहीं होते थे। अब मैंने पहले भी बताया कोई चीज़ बाद में ऐड करी है तो वो क्या है, अमेंडमेंट। तो ये दोनों बाद में ऐड किए हैं। कौन सी अमेंडमेंट से, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1950, सॉरी 76। अब लास्ट लेक्चर्स में मैंने आपको ये भी करवाया था कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 को हम क्या कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। वाई बार बार आ रही है ना। इस वक्त प्रधानमंत्री कौन थी, मिसेस इंदिरा गांधी, ठीक है। संविधान में बहुत सारी चेंजेस हुई हैं फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 से, इसीलिए उसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, ठीक है। देखो और बाद में क्या ऐड हुआ, इंटीग्रिटी वर्ड, ये भी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 के साथ ऐड किया गया है, ठीक है जी। अब देखो पढ़ते हैं कुछ फीचर्स इसके। सोवियत कॉन्स्टिट्यूशन, यूएसएसआर था जो पहले, अब वो क्या है, रशिया। सो यूएसएसआर क्या था, कंट्रीज का संघ था थोड़ा, ठीक है, तो उसे सोवियत, सोवियत यूनियन कहते थे, ठीक है। फिर बाद में सा-, कुछ कंट्रीज टूट के अलग होगी तो रशिया साइड हो गया, ठीक है। The ideal of justice, social, economic, political in the preamble, कहाँ से लिया है हमने, सोवियत कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। तो जस्टिस, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जस्टिस कहाँ से लिया है हमने, सोवियत कॉन्स्टिट्यूशन से लिया हुआ है। नेक्स्ट है republic, ideal of liberty, equality and fraternity in the preamble, ये कहाँ से लिया है, फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। याद रखनी है ये चीज़ें, मैंने पहले ही प्रीवियस लेक्चर्स में बताया था कि जो हमारा संविधान है उसको कहते हैं बोरो किया, बोरो नहीं किया, मत, चलो कहते हैं कि बोरो किया हुआ है।
हमने हमारे जो संविधान, जिन लोगों ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने संविधान बनाया, उन्होंने हर देश का संविधान पढ़ा, जिससे जो चीज़ अच्छी लगी उसको अपने अकॉर्डिंगली उस चीज़ को हमने अडॉप्ट कर लिया, ठीक है। तो ऐसे संविधान बनाया, ऐसे नहीं है कि बोरो कर लिया, ठीक है। तो चलो लिखते तो ऐसे हैं, इट इज़ वेरी डिसअपॉइंटिंग, उन्होंने इतनी मेहनत से पढ़ के देन अच्छी चीज़ें जो थी वो संविधान में डाली हैं, ठीक है। तो पर आपने याद रखना है कौन सा फीचर कहाँ से आया है। तो ये फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से, और this is, this is from Soviet constitution, this is from French constitution. Question आते हैं इस पर। कुछ लोगों ने अपनी लैंग्वेज में, अ, preamble को डिस्क्राइब किया है, उसके बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। एन ए पखीवाला, इन्होंने बोला था कि preamble क्या है, एक identity card of the constitution है, ठीक है। याद रखना है किसने क्या बोला है। देन सर अल-, अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर, इन्होंने बोला था the preamble to our constitution expresses what we thought और ड्रीम सो लॉन्ग, ठीक है, सही है ये भी। नेक्स्ट है के एम मुंशी, इन्होंने क्या बोला था, preamble is the horoscope of our sovereign democratic republic, ठीक है। नेक्स्ट है प-, Pandit Thakur Das Bhargava, the preamble is the most precious part of the constitution, it is the soul of the constitution. क्या है ये? सोल है कॉन्स्टिट्यूशन का। It is the jewel set in the constitution, it is, it is a proper yardstick with which one can measure the worth of the constitution, ठीक है। Then Sir Ernest Barker describe the preamble as the key note to the constitution, ठीक है। ये सब वर्ड्स याद रखने किसने क्या बोला है। नेक्स्ट है मोहम्मद हयत उल्लाह, ठीक है। अब ये कौन थे? ये सीजीआई थे, और ये ऐसे सीजीआई हैं जो प्रेसिडेंट बने थे हमारे देश के, ठीक है जी। तो वो आपको पता होगा अगर प्रेसिडेंट ऑफिस में नहीं है तो वाइस प्रेसिडेंट बनते हैं प्रेसिडेंट, अगर प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट ऑफिस में नहीं है तो सीजीआई उनकी जगह संभालते हैं। तो ये पहले ऐसे सीजीआई थे जिन्होंने ऐसे इसी टर्म में वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं थे, प्रेसिडेंट भी नहीं थे, तो सीजीआई को क्या बनाया, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इसको याद रखना है। तो former chief justice of India observe preamble resembles the declaration of independence of the United States of America but is more than a declaration. It is the soul of our constitution which lay down the pattern of our political society. कैसी होगी हमारी political society? It contains a solemn resolve which nothing but a revolution can alter. ठीक है, अब इसको प्रॉपरली ये हाथ रख के वो रटना मत स्टार्ट कर देना, बस थोड़ा सा एक दो बार देखोगे तो याद हो जाएगा और बाय ऑप्शन पेपर में आपको याद आ जाता है। Preamble as part of the constitution, जिसमें फर्स्ट केस है। अब क्वेश्चंस काफ़ी बार उठा है कि preamble कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है बेरूबरी यूनियन केस 1960, जिसमें इंडिया और पाकिस्तान कुछ आपस में एरियाज को एक्सचेंज कर रहे थे। जो हमारे एरिया में कुछ पाकिस्तान की टेरिटरी होगी, ठीक है, और यहाँ उनके एरिया में कुछ हमारी टेरिटरी। तो इस, इसी में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि preamble not the part of the constitution. पहला तो याद रखना ये केस किस साल हुआ है, 1960 में, और इसी में उन्होंने क्या बोला था, preamble is not the part of the constitution. ये भी क्वेश्चन पूछते हैं कि उस केस में उन्होंने क्या बोला था कि preamble कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं। In Kesavananda Bharati case 1973 Supreme Court rejected the earlier opinion, अपने ही ओपिनियन को रिजेक्ट कर दिया। क्या कहते हैं इसमें उन्होंने क्या बोला, preamble is a part of the constitution. Last में क्या बोला था, preamble is not a part of the constitution, और इस केस में क्या बोला है, preamble is the part of the constitution. Next LIC of India case 1995 में उन्होंने बोला preamble is an integral part of the constitution, again यही बात बोली है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखो कहता है preamble is not justiciable. Justiciable का मतलब होता है कि आप कोर्ट में जाके नहीं खड़े हो सकते कि ये चीज़ preamble में मिली लिखी हुई है, हमें नहीं मिल रही, ठीक है। तो preamble is not enforceable in any court of law, ठीक है। तो preamble का क्यों जो चीज़ लिखी हुई है उसके लिए आप कोर्ट में नहीं जा सकते, ठीक है जी। तो is not enforceable by law, ठीक है। नॉट जस्टिकेबल का मतलब यही होता है कि आप कोर्ट में नहीं जा सकते। Next, amendability of the preamble. अब पहले तो लास्ट स्लाइड में हमने कर लिया कि पार्ट है या नहीं, अब उन्होंने बोल दिया पार्ट है। नेक्स्ट है amendability of the preamble, preamble को अमेंड कर सकते हैं या नहीं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये किस केस में आया था पहली बार, अमेंडेबिलिटी पे, ठीक है। केशवानंदा भारती केस में पहली बार ये क्वेश्चन आया कि preamble अमेंड हो सकता है कि नहीं। तो पिटिशनर ने ये बोला कि article 368 can not be use to destroy और manage damage the basic element और fundamental feature of the constitution which are enshrined in the preamble. कौन से फीचर्स की बात करिए इसने, बेसिक एलिमेंट कहता 368, ठीक है, जो आपकी, आपको संविधान से पावर मिली है पार्लियामेंट को कि वो संविधान में अगर चेंजेस करना चाहते हैं तो आर्टिकल 368 के अंडर उनको पावर मिली है। तो उसने बोला कि आर्टिकल 368 को यूज़ करके आप preamble में जो बेसिक एलिमेंट या बेसिक फीचर्स हैं संविधान के उनको नहीं काट सकते। कैसे? जैसे sovereign, socialist, secular, democratic, republic, ये वाले फीचर्स को आप नहीं काट सकते, ठीक है। या जस्टिस की बात हुई है, फ्रेटर्निटी की, इक्वालिटी की, लिबर्टी की। तो इस पर क्या रिप्लाई आया? Supreme Court rejected the earlier opinion in the Berubari union case according to which preamble is not a part of the constitution, ठीक है। पहले तो इस पे ही डिबेट था कि ये पार्ट है या नहीं, तो उस पर अभी मैंने आपको पढ़ा दिया कि उन्होंने सबसे पहले इसी केस में बोला कि रिजेक्ट कर दिया कि preamble is the part of the constitution, यही बोला उन्होंने, preamble is the part of the constitution. Preamble can be amended, फिर उन्होंने बोला कि preamble अमेंड हो सकता है पर no amendment is done to the basic feature, जो बट जो उसके बेसिक फीचर है उसके ऊपर आप कोई कटिंग नहीं कर सकते, ठीक है। इसीलिए उन्होंने preamble में एक ही बार क्या हुई है, अमेंडमेंट हुई है, that is forty second amendment, है ना, 1976 में। कुछ काटा थोड़ी ना, ऐड किया था। क्या ऐड किया था? सोशलिस्ट वर्ड ऐड किया है और सेकुलर वर्ड ऐड किया था, और क्या किया था, इंटीग्रिटी वर्ड ऐड किया था, ठीक है जी। मतलब उसने बेसिक फीचर्स को हाथ भी नहीं लगाया जिस पे, जिसके ऊपर कोर्ट ने बोल रखा था, ठीक है, या जिसके ऊपर पिटिशनर ने बोला था कि ये बेसिक फीचर्स को डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो उन्होंने, कोर्ट ने भी यही बोला क्या basic, no amendment is done to the basic feature, आप बेसिक फीचर को नहीं हिला सकते। तो उन्होंने चीज़ें ऐड करी हैं, डिलीट नहीं करी, इसलिए इसमें अमेंडमेंट हो गई है। नेक्स्ट, अब preamble पे क्वेश्चंस कैसे आते हैं? Which of the following is described as the soul of the constitution, ठीक है, सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन किसको कहते हैं? preamble को। Preamble to the Indian constitution is based on, किस पे बेस्ड है? Philosophy of India, no. Objective resolution drafted by, moved by Pandit Jawaharlal Nehru, yes. इसी ऑब्जेक्टिव ऑफ रेजोल्यूशन से हमने क्या बनाया था? preamble. 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू जी ने हमें क्या दिया था? Objective of resolution. इस ऑब्जेक्टिव ऑफ रेजोल्यूशन को 22 जनवरी 1947 को हमने किसमें मॉडिफाई कर दिया था? preamble. पर किसने किया था? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने किया था। अगर क्वेश्चन ये आता है कि preamble किसने लिखा बनाया है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने बनाया है, जवाहरलाल नेहरू ने नहीं बनाया, याद रखना। पर क्वेश्चन अगर ये आता है कि preamble कौन से डॉक्यूमेंट का मॉडिफाइड वर्जन है, तो answer is objective of resolution. अब ऑब्जेक्टिव ऑफ रेजोल्यूशन किसने बनाया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है, समझ लगी। तो जो आपका preamble है ये किस पे बेस्ड है, कहाँ से बनाया था? इसी ऑब्जेक्टिव ऑफ रेजोल्यूशन में एक्चुअली कुछ पॉइंट्स थे, उन्होंने बोला था आप देश का संविधान लिखने जा रहे हो, देश का संविधान कैसा होना चाहिए, तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को वो पॉइंट्स बहुत अच्छे लगे और उन्होंने उसी को मॉडिफाई करके क्या बना दिया, preamble बना दिया था। तो answer is objective resolution drafted and moved by the Pandit Jawaharlal Nehru, उस पर बेस्ड है। Next term we in preamble means, मैंने अभी आपको करवाया, क्या मतलब है वी का? The people of India. Indian constitution ensures econo sorry justice in which of the following form, ठीक है, कैसे जस्टिस की बात करी थी, याद करो, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, आंसर क्या आएगा? ऑल ऑफ द अबव, मतलब सबकी बात करी थी उसने। Next, preamble has been amended by which amendment act, कौन सी? 42 अमेंडमेंट 1976, जिसको आप क्या बोलते हो? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, याद करो। और प्रधानमंत्री कौन थी हमारे देश की उस वक्त? Indira Gandhi.
Next, in in which case Supreme Court specify opinion that preamble is not a part of the constitution. अभी मैंने आपको करवाया, कौन से केस में बोला था? बेरू बेरी यूनियन केस में कि preamble क्या है, संविधान का पार्ट नहीं है। Next, in which case the Supreme Court rejected the earlier opinion and held that preamble is the integral part of the constitution. किसमें बोला था? केशवानंदा भारती केस 1973 में। ये 1960 में हुआ था, ये 1973 में, याद रखना। The preamble states that the constitution derives its authority from, कहाँ से अथॉरिटी लेता है? पीपल ऑफ इंडिया से, ठीक है। As per preamble date of adoption of constitution is, ठीक है, तो preamble के अकॉर्डिंगली संविधान कब अडॉप्ट किया गया है? preamble, preamble के अकॉर्डिंगली 26 नवंबर 1949, उसी दिन पर लिखा था ना हम आज से अडॉप्ट करते हैं, ठीक है। Forty second constitution amendment 1976 added which of the term to preamble? Forty second amendment से बताओ कौन कौन सा वर्ड ऐड हुआ था? सॉवरेन तो पहले ही था, कौन सा हुआ था? ए एंड बी, तो answer is D, both A and B, ठीक है। Next, which part of the Indian constitution expressively declare that India is a sovereign socialist secular democratic republic? कहाँ पे लिखा है? preamble में। Economic justice as one of the objective of Indian constitution has been proved in, sorry, provided in. Economic justice की बात कहाँ हुई है? एक तो preamble में हुई है, सेकंड इसकी बात हुई है directive principles of state policy में। Next, the correct sequence of the following word in the preamble is, देखो बाय ऑप्शन ये तो याद है ना, S S triple S D R, देख ही लो, ट्रिपल एस डी आर एक ही जगह पे है। अभी आपको चेक भी करने की जरूरत नहीं पड़ी कि सीक्वेंस सही लगा है कि नहीं, सीक्वेंस भी सही लगा हुआ है। The constitution of which country has was the first to begin with the preamble? USA. The ideal of justice, social, economic and political in the preamble draws from कौन से? रशियन, रशियन से लिया था हमने, रशियन रेवोल्यूशन से, ठीक है, या रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से भी, रेवोल्यूशन में भी ये बात हुई थी। The ideal of liberty, equality, fraternity in the preamble have taken from French revolution, ठीक है, क्योंकि वहां पे रेवोल्यूशन फ्रेंच और रशिया रेवोल्यूशन हुए थे, फिर वही जिन जिन बातों के पीछे रेवोल्यूशन हुआ है वही उन्होंने अपने संविधान में लिखी है। Which of the following is true about preamble? कौन सी चीज preamble के लिए सही है? सो इट इज जस्टिकेबल, मैंने अभी आपको बताया इट इज नॉट जस्टिकेबल, किसी भी कोर्ट में नहीं जा सकते। Its provision are enforceable in court of law, अभी बताया नहीं। फिर कहता है नन ऑफ द अबव, ठीक है, अब देख लेते हैं ए सही है कि नहीं। It is a source of power to legislature and source of prohibition upon the power of legislation, no ये भी गलत है। So none of the above, कोई भी ठीक नहीं है।
What does the term secular mean in the Indian context? Secular का क्या मतलब है इंडियन कॉन्टेक्स्ट में? All religion are equal in the eye of government and the state does not uphold any particular religion as official religion. Yes, और पढ़ने की जरूरत नहीं है, यही है, ठीक है। The so next है the word sovereign mentioned in the preamble implies India is an independent state. Yes. India is neither a depend, dependency nor a dominion of any other region. No, sorry, nation. Yes. Next कहता all sorry India is free to conduct its own affairs both internal and external. Yes. तो all of the above is true. Next, which of the following statement is true or India's membership of the Commonwealth of Nation does not affect Indian sovereignty in any manner. Yes, हम कॉमनवेल्थ के नेशन के हम मेंबर तो हैं पर हमारी सॉवरेनिटी पे इसका कोई इफेक्ट नहीं है। India's membership of United Nation does not limit Indian sovereignty. Yes. India can either acquire or foreign territory or secede. Secede होता है दूसरे को वो टेरिटरी अपनी तरफ से देना, मतलब ससीड होता है अपनी टेरिटरी दूसरे को दे देना, एक्वायर होता है दूसरे की टेरिटरी अपने अधीन करना। Part of its territory in favour of a foreign state. Yes, अपनी एक्वायर भी कर सकता है किसी भी टेरिटरी को और दे भी सकता है, जैसे कि हमने बांग्लादेश के साथ इनक्लेव एक्सक्लेव को एक्सचेंज किया था, ठीक है। ऑल ऑफ आंसर क्या कहता है? All of the above are true. Yes, true है। Till now preamble of till now the preamble to the constitution of India has been amended how many times? कितनी बार अमेंड किया गया? एक ही बार। Next, in which of the following are the basic aim and objective of the Indian constitution discussed? किसमें बेसिक एम और ऑब्जेक्टिव्स की बात हुई है? That is preamble. Which among the following statement is incorrect? कौन सी स्टेटमेंट इसमें से इनकोरेक्ट है? Preamble is enforceable in the court, वैसे यही इनकोरेक्ट है। और मैं पढ़ लेती हूँ। Amend preamble has been amended only once in 1976, सही है। The objective resolution passed by the Pandit Nehru was what became the preamble to the constitution. Yes, ये भी ठीक है। The preamble proves that the sovereignty lies ultimately with the Indian people. Yes. तो अब इसमें से रॉन्ग स्टेटमेंट यही है, तो आंसर हमारा यही है, यही बताना था इनकरेक्ट कौन सी है। Which among the following was the outcome outcome of the Kesavananda Bharati versus State of Kerala case 1973? क्या बोला था उसमें? उसने ये सबसे पहले तो उसने यही बोला था कि preamble is a preamble is a part of the Indian constitution. पहले तो आप वो वो वाली ऑप्शन निकालो जिसमें उसने बोला था कि part of the Indian constitution and subject to the amend subject to amending power of the parliament. हाँ, पार्लियामेंट इसको अमेंड कर सकती है, यस कर सकती है। इसमें बोला नॉट है, इसमें बोला यस कर सकती है, हाँ कर सकती है। उसने बोला था ना बेसिक फीचर्स को छेड़े बगैर, उनको डिस्ट्रॉय डैमेज किए बगैर वो कर सकते हैं इसको अमेंड, ठीक है।
The preamble to the Indian constitution aims at securing dignity of individual and unity integrity of nation, right. यही आंसर है, बाकी देखने की जरूरत ही नहीं है। वैसे मैं देखूं इसमें फंडा फंडामेंटल राइट्स की बात हुई है preamble में? No. Fundamental right to the citizen की बात की थी ना। इसमें secure to security of tenure to all government servants की बात हुई थी? नहीं। इसमें हमने यही बोला था fraternity assuring the dignity of individual and unity and integrity of the nation. What is the meaning of equality in the Indian constitution? Equality का मतलब क्या है? कहता है लैक ऑफ अपॉर्चुनिटी, सॉरी गलत है, lack of equality, sorry, absence of special privileges to any section of the society and provision of adequate opportunity for all individual without any discrimination. यही है, यही इक्वालिटी है ना, किसी को कोई स्पेशल प्रोविजंस नहीं देनी जी, ठीक है, जो भी अपॉर्चुनिटीज हैं वो सबको विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन मिलनी चाहिए, ठीक है, भेदभाव, किसी भेदभाव के बगैर मिलनी चाहिए। The preamble of the constitution of India secure justice, liberty, equality and fraternity to किसको देते हैं? ऑल इट्स सिटीजन। यही पढ़ा था, to secure to all its citizen and to promote among among them all, है ना। Preamble to the preamble to the constitution of India, तो कहता है it is not a part of the constitution, ये अब रॉन्ग हो गया है। Indicate the objective to be achieve, yes, ठीक है। Solemn resolution in the solemn resolution in the preamble of our constitution is made in the name of, resolution वो पहली लाइन में लिखा था ना, किसके नाम पे है? People of India. In which of the following case Supreme Court has held the preamble is a part of the constitution? कौन सी वाली में करा था? केशवानंदा भारती केस में। Interpretive values of the preamble was discussed in, किस केस में इंटरप्रेटिव वैल्यूज की बात हुई है? देखो इसकी मतलब preamble के जो सिद्धांतों की बात किस केस में हुई है, इसमें से तो मुझे एक ही केस दिख रहा है जिसमें हमने इसकी बात करी, तो आंसर भी यही है। Which of the following statement is not true? The date of the implementation of Indian constitution is 9. क्या इसी तरीके को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट कर दिया गया था? No. The secular word was added by the forty second constitution amendment. Yes, this is right, ये ठीक है। Then forty second constitutional amendment was done in 1946, ये भी ठीक है। तो social economic political justice has been taken from the Russian revolution in the Indian constitution, ये भी ठीक है। तो उसने पूछी क्या है, इज नॉट ट्रू, तो ये गलत है, ठीक है, इसलिए हमारी करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, ये होगी।
Which statement is not correct in the case of sovereign India? ठीक है, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है अगर हम सॉवरेन इंडिया की बात करें? India is not dependent on any country, ये तो ठीक है, हम किसी पे डिपेंड नहीं है। India is not a colony of any other country, yes. India can give any part of its country to any other country, ये भी ठीक है, हम दे सकते हैं। India is obliged to obey UN in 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 its internal affairs, sorry ये गलत है, ये हम नहीं कर सकते। सो, कौन सी ट्रू नहीं करेक्ट नहीं है, यही वाली। Which year is related to Beri Beri case? 1960। What is the true meaning of secular? Secular का मतलब क्या होता है? सभी धर्मों का, सभी धर्म सरकार की नज़रों में एक जैसे हैं। All religions are equal in the eye of government. Who among the following said that the preamble of the Indian constitution is the key note of the constitution? किसने बोला था? अर्नल्ड बार्कर ने। ठीक है जी। The language of preamble of Indian constitution is taken from the constitution of Australia. Constitution of Australia, right. Thanks for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे मैक्सिमम शेयर करें, लाइक करें और इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।